हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप AnyDesk का यूज करके एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में फ़ाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं ईजिली, बहुत कम समय में ही। बस डिपेंड करता है आपके इंटरनेट की स्पीड पर कि आपके इंटरनेट की स्पीड क्या है, और आप चुटकियों में ही अपने एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में आप अपनी फ़ाइल को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चाहे आप कहीं पे बैठे हो, आप ईजिली AnyDesk के थ्रू आप अपनी फ़ाइल को शेयर कर सकते हैं। तो कैसे आपको AnyDesk के थ्रू अपनी फ़ाइल को ट्रांसफ़र करना है, चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों आप चैनल पे फर्स्ट टाइम है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने यहाँ पे AnyDesk ओपन कर लेता हूँ। AnyDesk ओपन करने के बाद सबसे पहले मुझे यहाँ पे एक सिस्टम को रिमोट पे लेना है। जिस सिस्टम को आपको यहाँ पे अपना file transfer करनी है उसको आपको यहाँ पे या तो अपना रिमोट दे सकते हैं या फिर उससे रिमोट ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रिमोट यहाँ पे ले लेता हूँ, उसकी AnyDesk आईडी यहाँ पे डाल के और अपने सिस्टम से कनेक्ट कर लेता हूँ। AnyDesk कनेक्ट करने के बाद देखिए मैं उसके डैशबोर्ड पे आ चुका हूँ उसे सिस्टम के। अब मैं यहाँ पे अपने AnyDesk की जो डैशबोर्ड शो कर रहा है यहाँ पे अदर रिमोट पे, वो उसको मैं मिनिमाइज़ कर लेता हूँ। मिनिमाइज़ करने के बाद देखिए अब file transfer करने के लिए आपको एक ऑप्शन मिलता है ब्राउज फाइल का ऑप्शन। यहाँ पे देखिए ऊपर टॉप में आपको यहाँ पे ब्राउज फाइल का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप ब्राउज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने इस तरीके से एक विंडो ओपन हो जाएगी। इसमें आपको एक साइड आपको रहेगा जो आपका सिस्टम है उसकी आपकी फ़ाइल ओपन हो जाएंगी, और एक साइड आपका जो आपने रिमोट लिया है सिस्टम उसकी फ़ाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यानी जो अपलोड का ऑप्शन है, यानी लेफ्ट साइड जो आपका रहेगा वो सिस्टम आपका है, राइट साइड जो रहेगा वो आप जो सिस्टम आपने रिमोट पे लिया है वो आपकी उसकी फ़ाइल शो करेंगी। और यहाँ पे देखिए आपको एक चीज़ बता देता हूँ, आपको यहाँ पे देखिए अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपलोड कर सकते हैं। अगर कुछ फाइल डाउनलोड करनी है तो सिस्टम से रिमोट पे, तो आपको डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेनी है। अब देखिए दोस्तों, मैं चाहता हूँ जो मैंने रिमोटली सिस्टम कनेक्ट किया है उसकी एक फ़ाइल मैं अपने सिस्टम में ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ। तो उसके लिए करना क्या होगा, जो भी फाइल आपको ट्रांसफ़र करनी है उस पाथ पे आपको जाना है, और जो फाइल आपको यहाँ पे अपने सिस्टम में ट्रांसफ़र करनी है उस फाइल पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं एक अपनी डॉक फाइल को यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ, एम एस वर्ड की फाइल को क्लिक करने के बाद जैसे इसमें डाउनलोड के उसमें क्लिक करता हूँ, क्लिक करते देखिए राइट लेफ्ट साइड में मेरे यहाँ पे जो फाइल है मेरी वो यहाँ पे कॉपी हो जाएगी, यानी ट्रांसफ़र हो जाएगी। यानी जो भी फाइल आपका फोल्डर यहाँ पे ओपन होगा, पाथ ओपन होगा, उस पाथ पे जाके आपकी ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी। सेम तरीके से आप चाहे किसी फोल्डर को भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यानी मैं कोई एक फोल्डर ले लेता हूँ, यहाँ पे फोल्डर से क्लिक करता हूँ और डाउनलोड के उस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करते ही जो लेफ्ट साइड में आपका पाथ खुला होगा उस पाथ में वो फाइल का फोल्डर वो आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा। बस डिपेंड करता है आपके इंटरनेट की स्पीड पे, आपके इंटरनेट की स्पीड कितनी फास्ट है, जिस हिसाब से आपके फास्ट है जैसा उस हिसाब से आपकी ये फाइल ट्रांसफर हो जाएगी। अब देखो यहाँ पे राइट साइड में आपको टॉप में शो कर रहा होगा कि मेरी फाइल ट्रांसफ़र हो चुकी है, यानी फोल्डर भी मेरे यहाँ पे ट्रांसफ़र हो चुका है। सेम तरीके से अगर मैं अपनी कोई फाइल अपने रिमोटली कनेक्टेड सिस्टम को ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ कैसे करूँगा, तो इसके लिए देखो दोस्तों, मैं यहाँ पे कोई एक मूवी वगैरह यहाँ पे ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ और जो मूवी का साइज़ है यहाँ पे वो थ्री हंड्रेड एम बी के आसपास का साइज़ है। अब देखिए मैं इस मूवी के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मुझे सिंपल अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, जो राइट साइड में हमारा पाथ ओपन होगा उस पाथ में मेरी ये फाइल जाके अपलोड हो जाएगी, यानी वो ट्रांसफ़र हो जाएगी। वो आपको शो भी करेगा साइड में कि जो स्पीड है इंटरनेट की किस हिसाब से यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रही है फाइल, सब कुछ यहाँ शो करेगा। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे फाइल मेरी ट्रांसफ़र भी हो चुकी है। थ्री हंड्रेड की एम बी की मेरी फाइल सिर्फ पाँच सेकंड के अंदर जाके मेरे यहाँ पे अपलोड हो चुकी है, यहाँ पे ट्रांसफ़र हो गई है। यानी इंटरनेट की स्पीड पे भी आपका डिपेंड करता है file transfer, अब कितनी स्पीड से आपका file transfer होगी। तो इस तरीके से आप कोई भी file transfer कर सकते हैं एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में थ्रू AnyDesk. यानी आप कोई भी फाइल, फोल्डर, इमेज या डॉक फाइल आप इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं AnyDesk के थ्रू एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में। तो दोस्तों, आपको आज की वीडियो में मैंने बताया कि कैसे आपको AnyDesk के थ्रू अपनी file transfer करनी है एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में। दोस्तों, आपको आज की वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.